और गाइस कैसे आप लोग? तो आज हमारा वीकली टेक न्यूज़ सीरीज़ का एक और एपिसोड एंड इस सीरीज़ के अंदर जो भी पूरे हफ्ते के अंदर apple के related leaks, rumours, news, information जो कुछ भी निकल के आता है मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। तो स्टार्ट करते हैं गाइस आज के वीडियो को। एंड सबसे पहले इन्फॉर्मेशन हम लोग के पास यहाँ पर निकल के आई है MagSafe के बैटरी पैक के रिलेटेड। एंड ये जो इन्फॉर्मेशन, ये जो न्यूज़ निकल के आई है वो निकल के आई है Jon Prosser की तरफ से, जहाँ पे Jon Prosser ने मोस्ट रिसेंटली अपने वीडियो के अंदर फर्स्ट लुक शेयर किया है MagSafe के बैटरी पैक का। एक first look in terms of render, मतलब रेंडर के जरिए से एक पहला लुक शेयर किया है कि किस तरह का आप लोगों को देखने मिल सकता है MagSafe का बैटरी पैक। एंड यहाँ पे Jon Prosser ने बताया कि ये है एक premium quality MagSafe battery pack जो कि apple बनाने वाला है एल्यूमिनियम के ऊपर। एंड इसके अंदर हम लोग को हाई क्वालिटी प्लास्टिक्स का भी इस्तेमाल होते हुए देखने मिल सकता है। लेकिन यहाँ पे एक बैड न्यूज़ भी है। यहाँ पे Jon Prosser ने ये बताया है कि ये जो एल्यूमिनियम बेस्ड MagSafe का बैटरी पैक है वो बहुत ज़्यादा ओवरहीट हो रहा है। मतलब apple को इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा ओवरहीटिंग के इशूज़ आ रहे हैं, क्योंकि ये रिवर्स वायरलेस चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है। रिवर्स वायरलेस चार्जिंग मतलब MagSafe का जो बैटरी पैक है उसके ऊपर भी आप लोग कुछ रख के उसको चार्ज कर सकते हो, जैसे कि Airpods वगैरह भी रख के उसको आप लोग चार्ज कर सकते हो। मतलब दोनों साइड चार्ज करेगा MagSafe का बैटरी पैक। एक साइड आप एक साइड आपके iPhone को चार्ज करेगा, दूसरी साइड आपके Airpods को चार्ज करेगा। तो उसके वजह से बहुत ज़्यादा ओवर हीटिंग के इशू आ रहे हैं। तो apple इस प्रोडक्ट को कंप्लीटली स्क्रैप कर सकता है एयर पावर की तरह। अगर आप लोगों को नहीं पता एयर पावर क्या है, तो एयर पावर एक सॉर्ट ऑफ वायरलेस चार्जर था apple का, जिसको apple ने फिर अनाउंस करने के बाद apple ने इसको रिलीज़ नहीं किया। मतलब अनाउंस तो किया था apple ने इसको, लेकिन कभी भी इसको रिलीज़ नहीं किया। इस प्रोडक्ट को apple ने कंप्लीटली स्क्रैप कर दिया। तो मे बी MagSafe का जो बैटरी पैक है उसको apple कंप्लीटली स्क्रैप कर दे। अगली इन्फॉर्मेशन गाइस apple के इवेंट के रिलेटेड। apple की जो मार्च की इवेंट की जो डेट है वो लीक होकर आई थी। मैंने आप लोगों के लिए मंडे को वीडियो बनाया था कि एग्जैक्टली apple की जो इवेंट है वो कब होने वाली है, क्या leaks के थ्रू हम लोग के पास डेट निकल के आई है। और ये जो डेट निकल के आई थी वो निकल के आई थी कैंग के तरफ से। एंड कैंग जो है उसके पास ट्रैक रिकॉर्ड है 98% का। मतलब कैंग के तरफ से जो leaks निकल के आती है वो बहुत ज़्यादा हाई चांसेस होती है कि वो सच ही हो। कैंग जो है वो बहुत ज़्यादा लेट लीक निकलता है, लास्ट मोमेंट पे कैंग के leaks निकल के आते हैं। मे बी सप्लाई चेन के अंदर हो सकता है, मे बी कैंग के sources उससे भी ऊपर हो सकते हैं, लेकिन कैंग के तरफ से कोई लीक निकल के आती है मतलब वो लीक जो है वो बहुत ज़्यादा हाई चांसेस है कि होते हैं। कैंग ने बताया ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च को होने वाली apple की इवेंट। वही सेम चीज़ Jon Prosser ने बताई। Jon Prosser ने भी ट्विटर पे ट्वीट किया था ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च को apple की इवेंट होने वाली है। लेकिन कल रात को Jon Prosser ने एक वीडियो बनाया और उस वीडियो के ज़रिए से अपनी ऑडियंस को बताया कि उनके जो sources है उसके ऊपर ये इतना कॉन्फिडेंट है, इतना कॉन्फिडेंट है कि अगर ट्वेंटी ऑफ अगर ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च को apple event नहीं करता तो Jon Prosser अपने शो के ऊपर, अपनी जो यूट्यूब की चैनल है उसके ऊपर आके अपनी जो eyebrows है उसको शेव कर डालेंगे। इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंट है। मतलब आप लोग समझ लो, हम लोगों को ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च को तो apple का इवेंट इस बार देखने मिलने वाला ही है। एंड क्योंकि ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च को इवेंट होने वाला है तो मे बी हम लोग को सिक्सटीन ऑफ मार्च को apple की तरफ से इन्वाइट्स मिल सकते हैं। ईमेल के थ्रू जो apple इन्वाइट्स भेजता है कि कब इवेंट होने वाली है, क्या टाइम को इवेंट होने वाली है, ऑनलाइन पे किस तरह होने वाली है, क्या यूआरएल पे होने वाला है, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन भी जैसे मेरे पास निकल के आती है मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। एंड यहाँ पे Jon Prosser ने ये भी बताया कि कौन से प्रोडक्ट जो है वो कंप्लीटली रेडी है लॉन्च होने के लिए, तो उन्होंने चार प्रोडक्ट्स यहाँ पे मेंशन किए हैं। एक तो है AirTags, AirPods, iPad Pro and Apple TV. अभी यहाँ पे एयरटैग्स, एयरपॉड्स, Apple टीवी जो है उसके 100% चांसेस है कि उसको Apple लॉन्च करे, लेकिन एयरपॉड्स जो है उसके चांसेस इतने ज़्यादा नहीं है, मतलब 100% चांसेस नहीं है। प्रोडक्ट कंप्लीटली रेडी है Jon Prosser के हिसाब से, बट मे बी Apple इसको पोस्टपोन्ड कर सकता है, लेकिन फिर भी 90% के आसपास चांसेस है कि एयरपॉड्स भी हम लोग को देखने मिले। अगली जो न्यूज़ निकल के आई है गाइस, वो निकल के आई है मिंग-ची कुओ की तरफ से। इसको आप लोग न्यूज़ बोल सकते हो, इसको आप लोग लीक बोल सकते हो, या इसको आप लोग मिंग-ची कुओ के खुद के प्रेडिक्शंस बोल सकते हो। यहाँ पे मिंग-ची कुओ की तरफ से ये जो प्रेडिक्शन निकल के आया है, उन्होंने बताया है कि Apple will release an augmented reality lenses. Augmented reality sunglasses की बात नहीं कर रहे हो, वो ऑगमेंटेड रियलिटी वाले लेंसेज की बात कर रहे हैं कि Apple 2030 तक, 2030 तक ऑगमेंटेड रियलिटी वाले लेंसेज निकाल सकता है, जो कि विजिबल कंप्यूटिंग को हम लोगों को जो विजिबल कंप्यूटिंग का एरा है उसको लेके जाएंगे इनविजिबल कंप्यूटिंग के अंदर, जहाँ पे वो जो लेंसेज है उनके पास खुद का कोई स्टोरेज नहीं होगा या तो खुद का कोई कंप्यूटिंग पावर नहीं होगा, वो आपके iphone के ऊपर डिपेंडेंट हो गए कंप्यूटिंग पावर के लिए, स्टोरेज वगैरह के लिए। लेकिन फिर भी 2030 भाई बहुत ज़्यादा दूर है। एंड अगर इस तरह के leaks या तो इन्फॉर्मेशन या तो न्यूज़ निकल के आएगा इस, तो मुझे लगता है शायद मे बी मुझे टेक न्यूज़ सीरीज़ का जो एक सीरीज़ का एक एपिसोड आता है पूरे हफ्ते के अंदर, उसको बंद करना पड़ेगा। एनीवेज गाइस, आते हैं आज की हमारे अगली न्यूज़ के ऊपर, जो कि है Airpods मैक्स के रिलेटेड। अगर आप लोगों के पास Airpods मैक्स है, मेरे पास तो नहीं है, मैं लेना भी नहीं चाहता, लेकिन अगर आपके पास Airpods मैक्स है तो Apple ने उसका एक नया Software Update रिलीज कर दिया है। काफ़ी हफ्तों से काफ़ी सारे Airpods मैक्स के यूजर्स को बैटरी ड्रेन के इश्यूज आ रहे थे, तो यहाँ पे Apple ने रिलीज नोट में कुछ भी मेंशन नहीं किया कि उन्होंने ये अपडेट को क्यों निकाला है, क्या चीज़ें यहाँ पे फिक्स हुई है, कुछ भी चीज़ें बताई नहीं है। But may be battery drain जो है वो काफ़ी ज़्यादा हो रहा था काफ़ी हफ्तों से काफ़ी यूज़र्स को, तो उस चीज़ को फिक्स करने का ट्राई किया इस अपडेट के अंदर। अगली इन्फॉर्मेशन है गाइस iOS 15 के रिलेटेड। अभी इसके ऊपर मैंने एक ऑलरेडी डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, iOS 15 का एक्सपेक्टेड रिलीज डेट कब है, WWDC का इवेंट कब आने वाला है। एक iHacktu प्रो करके यूज़र है, उसने iOS 15 के अंदर क्या नए फीचर्स देखने मिलने वाले हैं, क्या नए डिज़ाइन चेंजेस देखने मिलने वाले हैं, सारी चीज़ें ट्विटर के ऊपर बताई थी, उसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है। आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक देखने मिलेगा, जाके चेकआउट जरूर करना। अगली इन्फॉर्मेशन के ऊपर आते हैं गाइस, अगले अपडेट के ऊपर आते हैं। ये आप लोगों का फेवरेट टॉपिक है iPhone 12 made in India. अगर आप लोगों को पता हो तो iPhone 12 made in India के ऊपर मैंने दिसंबर के एंड में एक वीडियो बनाया था, जहाँ पे एक लीक निकल के आई थी, एक रिपोर्ट निकल के आई थी इकोनॉमिक टाइम्स के तरफ से, जहाँ पे उन्होंने बताया था कि Apple जो made in India iPhone 12 है उनके प्रोडक्शन ट्रायल्स को स्टार्ट करने वाला है अपने फॉक्सकॉन की फैसिलिटी में।
और वो जो प्रोडक्शन ट्रायल स्टार्ट होने वाले हैं, अगर वो सक्सेसफुल जाते हैं तो दो या तीन हफ्तों के अंदर Apple made in India iPhone 12 को निकाल सकता है, रिलीज कर सकता है। अभी ये बात है दिसंबर के एंड की, और हम लोग को एक्सपेक्टेशन थी कि मार्च के पहले पहले may be Apple made in India iPhone 12 जो है उसको मार्केट में रिलीज करते हैं, फर्स्ट शिपमेंट जो मार्केट में आ जाए। तो यहाँ पे ऑफिशियल कंफर्मेशन निकल के आया है apple की तरफ से। ऑफिशियल कंफर्मेशन तो नहीं बोल सकते क्योंकि apple ने अपनी वेबसाइट के ऊपर पोस्ट नहीं किया, और apple ऐसी चीज़ें अपनी वेबसाइट के ऊपर पोस्ट भी नहीं करता प्रेस रिलीज के सेक्शन में। apple ने यहाँ पे स्टेटमेंट दिया है आई ए एन एस को, और इनके स्टेटमेंट के हिसाब से मैं आप लोगों को स्टेटमेंट ही पढ़ के बता देता हूँ। यहाँ पे इन्होंने बताया है, we are proud to we are proud to be starting production of iPhone 12 in India for our local customer, Apple told the Indo-Asian News News Service in the statement. Apple is dedicated for making the best products and services in the world to delight our customers, the company added. तो यहाँ पे apple की तरफ से ऑफिशियल स्टेटमेंट आया है कि made in India iPhone 12 हम लोग प्रोडक्शन में डालने वाले हैं। यहाँ पे रिपोर्ट के हिसाब से made in India iPhone 12 जो है उनके जो प्रोडक्शन के जो ट्रायल्स है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट होने आ चुके हैं। एक्चुअल में प्रोडक्शन में जाने वाला है made in India iPhone 12। And ये जो चीज़ है, ये जो इन्फॉर्मेशन है वो डायरेक्टली apple ने बताई है आई एन एस को अपने स्टेटमेंट के अंदर। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा हाई चांसेस है कि बस हम लोगों को जल्द से जल्द शायद एक या दो महीने के अंदर ही made in India iPhone 12 market के अंदर देखने मिले। ये कंप्लीटली apple के ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पे ये जो न्यूज़ है मैंने आप लोगों के साथ शेयर की, अब कब made in India iPhone आता है कब नहीं आता उसके ऊपर मैं कंप्लीटली ट्रैक रखूंगा, आप लोगों को रेगुलर बेसिस पे अपडेट करता रहूँगा। लेकिन अभी फिलहाल ये न्यूज़ है कि हाँ apple काम कर रहा है एक्चुअल में made in India iPhone 12 के ऊपर। एंड काम क्यों नहीं करेगा, टू परसेंट मार्केट शेयर से apple का मार्केट शेयर हो चुका है फोर परसेंट इन इंडिया, जो कि काफ़ी एक गुड न्यूज़ है। बहुत अच्छी बात है कि apple का मार्केट शेयर धीरे धीरे इंडिया के अंदर इंप्रूव हो रहा है, धीरे धीरे लोग apple के फ़ोन्स को यूज़ कर रहे हैं, प्रोडक्ट्स को यूज़ कर रहे हैं, तो उनको पता चल रहा है उनके एक्चुअल में अहमियत, apple का जो पूरा इकोसिस्टम है उसको लोग एक्सपीरियंस कर रहे हैं। मतलब apple का मार्केट शेयर ऑलमोस्ट डबल हो चुका है। डबल मतलब एक बहुत ज़्यादा बड़ा नंबर होता है। टू परसेंट से जब कोई चीज़ फोर परसेंट होती है, टू परसेंट से two point five percent okay performance बहुत ज़्यादा ग्रेट है, लेकिन टू परसेंट से फोर परसेंट मतलब परफॉर्मेंस है फैंटास्टिक। तो यहाँ पे apple कुछ ना कुछ चीज़ें नई और भी कर सकता है इंडिया के लिए। एंड मे बी होपफुली इस साल के पूरा होने से पहले हम लोगों को अगर ऑफिशियल apple के ऑफलाइन स्टोर देखने मिल जाए तो, तो इससे अच्छी कोई बात हो नहीं सकती। तो बस ये था गाइस आज का हमारा वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आया। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। अगर आप लोग चैनल पर नए हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करना।